हेलो फ्रेंड्स जैमातादी मैं विजय जडिया और आप देखेरें मेरा यूट्यूब चनल ट्रेड ओन लेवल जैसा कि मैंने आपको प्रिविएस वीडियो में बताया था कि लाइव डिटा सीट के अंदर मैंने कुछ मेजर अपडेट किये हैं जिसकी वज़े से यह सीट भ करते हैं लेकिन आप निफ्टी स्पोर्ट को या फिर फ्यूचर को ट्रेक करके अपना स्टॉप लोस और टार्गेट सेट करना चाहते हैं तो वह भी आप इस सीट के मदद से कर सकते हैं तो सबसे फिलाप आप स्कीन में देख सकते हैं यह लाइव डिटा वाले सीट है और इसके अंदर मैंने निफ्टी बैंक निफ्टी के नियरवाई स्टैक प्रेस को एड़ किया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ल्टीपी, ओपन, हाई, लो, प्रिवेस, क्लोज, ओवाई, वॉल्यूम, वीवेप, टोटल बाई कॉंटिटी, बेस्ट बाई कॉंटिटी, बेस्ट आस्क प्रैस और बेस्ट सेल कॉंटिटी, आईवी, डेल्टा, गामा, थीटा, वेगा, रो, इन सब के सेटिंग इसमें करीवी है और आप देख सकते हैं यह सब के रेट टिक बाई टिक अपडेट हो रहे हैं तो मैं अभी इन सबी सेल को एक बार हाइट करूंगा जिससे मैं आपको यह बता सकों कि अलगो टेडिंग अगर आपको करनी है तो इसमें किस तरह से सेटिंग करनी है सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक ट्रेकर के सेटिंग करी है और इसकी बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ यहाँ प तो 40,800 वो ATM होगा जो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अल्रेडी उसको सेट कर दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रेकर तो ट्रेकर के अंदर फिलाल आप्शन की प्राइस सेट है तो यह आप्शन के मदद से ट्रेड करेगा लेकिन अगर मैं यहाँ पर एक्व 40,800 कॉल के अंदर ट्रेकर के अंदर मैंने बैंक जिफ्टी के स्पोट प्राइस को सेलेट कर दिया है अब अगर मैं यहाँ पर इसको बाई करने के लिए लगता हूँ तो मुझे पहले कॉंटिटी लिखनी है और बाई सेल वाली कलम में बाई लिखना है और अब मुझे यह हम थोड़ दिर वेट करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं 819 जैसे बैंक जिफ्टी का स्पोट पैस 820 के नीचे गया तो हमारा ट्रेट टिगर हो चुका है यहाँ पर हमारी एंट्री पैस आ चुकी है MTM चल रहा है और यह Open Position चल रहा है अब मुझे इससे exit करना है 40,840 के उपर तो मैंने यहाँ पर exit अबो में 40,840 लिख दिया है अब जैसे बैंक जिफ्टी 40,840 के उपर जाएगा तो उस समय स्टेट में से exit हो जाएगा और जैसे कि आप देख सकते हैं फिलाल बैंक 40,799 के नीचे भी exit हो जाएगा और 40,840 के उपर भी exit हो जाएगा अब मुझे इसके अंदर कुछ भी changes करने की जुरूत नहीं है नीचे के side में हमने मारे stop loss लगा दिया है और उपर में हमारा target में set कर लिया है और आप देख सकते हैं हम इस समय option में trade कर रहे हैं लेकिन हमारा exit above के अंदर मैं 40,830 करता हूँ जिससे हमें देखने को मिले कि किस तरह से seat के अंदर exit होता है यहाँ पर आप tracker में जो भी करेंगे उसी के मदद से trade होगा example के लिए अभी आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं 40,800 का put है और इसको मैं option के stack price के मदद से ही track करना चाहता हूँ और उसी के मदद से stop loss or target set करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मुझे पहले quantity लिखनी है buy sell वाली कलम में buy या फिर sell करना है अब इसके बाद में आप देख सकते हैं 187.60 चल रहा है तो यहाँ पर हम entry blue में कर देंगे अगर 184 के नीचे जाएगा तो यह buy हो जाएगा और आप दे price आप देख सकते हैं 40,826,830 के उपर जैसे ही निकला वैसे हमारा trade trigger हो गया और उपर वाले trade में से हमारी exit हो चुका है आप देख सकते हैं हमारा M2M यह हमने profit book कर लिया है और इसी तरह put के अंदर आप देख सकते हैं 181 हमारा entry price थी और 184 में मैंने exit का price लिखी है और नीचे में भी मैं stop loss set कर देता हूँ 175 तो अगर 175 के नीचे जाएगा तब भी exit हो जाएगा और 184 के उपर जाएगा तब भी exit हो जाएगा तो इस तरह से हम इसके अंदर risk management से trade कर सकते हैं और हम spot को भी track कर सकते हैं अगर मैं future को track करना है तो हमें यहाँ पर equal to link के future को select करना है और entry above exit above करेंगे तो यह future को ही track करेगा तो आपको spot के price को track करके trade करना हो future के price को track करके trade करना हो या फिर option के price को track करके trade करना हो सभी की setting मैंने seat के अंदर कर दी है और आप फिलाल देख सकते हैं option के price जैसे 184 के उपर निकला वैसे हमारे trade में से exit हो चुका है तो इतने simple तरीके से आप इसके मदद से elgo trading कर सकते हैं जो भी यहाँ पर tracker में select रहेगा उससे किसाब साप entry above, entry below, exit above, exit below कर सकते हैं तो इसके अंदर मैंने बहुत यह simple setting करी है जिसके अंदर कोई भी अपने हिसाब से elgo trading की setting कर सकता है अपने stop loss को set कर सकता है, target को set कर सकता है और चाहे हो stop loss और target spot spot के उपर हो, future के उपर हो, या फिर option price के उपर हो, सभी कुछ आप इसमें track कर सकते हैं और इसके मदद से easily trade कर सकते हैं तो आसा करता हूँ, इस seat के अंदर मैंने जो भी नए अपडेट किया है उसके मदद से traders को अपने trading में बहुत ही help होगी, thank you for watching this video, जैमातादी